हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो में आपका एक बार फिर से एटी क्लास में स्वागत है, ठीक है ना। तो मैं देखिए आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आवेशित समांतर पट्ट संधारित्र की धारिता की प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र में ऊर्जा घनत्व। इतना बड़ा हेडिंग है, डरने की आवश्यकता नहीं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या है इसमें जो न्यूमेरिकल आता है इससे आधारित आता है। क्या है, एक बार हेडिंग फिर से सुन लेते हैं। आवेशित समांतर पट्ट संधारित्र की प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र में ऊर्जा घनत्व। यदि अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ाई किया तो आपको मैं बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से 2021 के लिए तैयारी करा रहा हूँ। तो चैनल पर फर्स्ट है जरूर subscribe and press the bell icon और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, जिससे कि मैं आपको आपकी एग्जाम के लिए नाइन्टी नाइन्टी प्लस मतलब जो आपका लक्ष्य है उस लक्ष्य तक, उस मुकाम तक आपको पहुंचा सकूं, उसमें आपका मुझे साथ चाहिए, ठीक है ना। अब देखिए क्या है हेडिंग आपको दिख रहा होगा, अब मैं इसके आगे बताता हूँ। देखिए जो पहले मैं लिख रहा हूँ वही लिख लेना। मान लिया, मान लिया किसी समांतर, क्या हुआ, मान लिया किसी समांतर पट्ट संधारित्र की धा की संधारित्र प्लेटो लिख देते हैं ना, चलिए संधारित्र प्लेटो, प्लेटो में प्रत्येक क्या हुआ, प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल ए है। क्या है, प्लेट का क्षेत्रफल ए है, प्लेट का क्षेत्रफल क्या है, ए है। प्लेट का क्षेत्रफल क्या है, ए है, तथा प्लेटों के बीच की दूरी, तथा प्लेटों के बीच की दूरी, बीच की दूरी डी हो, क्या है, डी हो, तो संधारित्र की धारिता, तो संधारित्र की क्या निकालेंगे, धारिता। क्या होता है फार्मूला, धारिता का होता है C equal to A upon epsilon zero into D, ये फार्मूला होता है ना संधारित्र की धारिता के लिए। देखिए क्या लिखा हूँ, मान लिया समांतर पट्ट संधारित्र प्लेटों में प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल ए है तथा प्लेटों के बीच की दूरी डी हो, तो संधारित्र की धारिता क्या हो जाएगी, C equal to A epsilon zero upon D. तो हम कुल ऊर्जा निकालेंगे, कुल ऊर्जा कैसे निकालेंगे, चलो निकालते हैं एक एक करके ना। तो कुल ऊर्जा, ऊर्जा किससे प्रदर्शित करते हैं, यू से, तो you equal to क्या हो जाएगा, हाफ सी वी स्क्वायर हो जाएगा ना। तो you equal to क्या हो जाएगा, हाफ सी का वैल्यू मैं यहाँ से निकालूंगा, सी का वैल्यू यहाँ आया है A epsilon zero into D, यही मैं रख दूंगा A epsilon zero upon D. इतना समझ में आया होगा ना, किसका वैल्यू मैं रखा हूँ, सी का वैल्यू रखा हूँ, इंटू we square का वैल्यू। अब देखिए यहाँ से ई इक्वल टू क्या होता है, इधर निकालेंगे ना, ई इक्वल टू क्या होता है, we upon D होता है ना, तो we equal to क्या हो जाएगा, ई इंटू डी हो जाएगा, सॉरी डी हो जाएगा ना। तो यहाँ पर हम वी की वैल्यू क्या रख दी है, ई इंटू डी का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर था तो होल स्क्वायर मैं रख दिया हूँ। अब देखिए यहाँ से एक चीज़ कट रहा है, one upon epsilon zero A F. अब देखिए ए एप्सिलॉन जीरो, सॉरी दिखा नहीं आपको, देखिए you equal to जैसे यू है ये, U equal to half into A epsilon zero into D into E square, अलग अलग कर दो, इंटू डी स्क्वायर, समझ में आया ना। अब एक इससे काट दिया मैं, बचा क्या, half A epsilon zero into E square, इतना बचा ना, और इंटू डी भी बचा है, एक बार काटे हैं सिर्फ ना, तो एक बार बचा है। अब इसको सिक्स कर देंगे, सेट कर देंगे, बस वही आपका फार्मूला आ जाएगा। You equal to क्या हो जाएगा, half A epsilon zero into, देखिए ए एप्सिलॉन जीरो हो गया डी ई स्क्वायर, ये आया फार्मूला। नहीं तो ये आप बाद में भी कर सकते हैं, एप्सिलॉन जीरो पहले कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं। तो ये किसका फार्मूला है, आवेशित समांतर पट्ट संधारित्र की प्लेटों के बीच अगर विद्युत क्षेत्र में ऊर्जा घनत्व निकालना हो तो ये फार्मूला लगाएंगे। जब ऊर्जा घनत्व निकालना हो समांतर प्लेट की, जब संधारित्र की प्लेटों के बीच क्या रखा हो, वैद्युत क्षेत्र रखा हो, तो यही फार्मूला लगाकर मैं निकालूंगा, ठीक है ना। तो आपको भी यह ध्यान देना है कि आपको भी यही फार्मूला रख के निकालना है। अब अगला हेडिंग है जो है ऊर्जा घनत्व। ऊर्जा घनत्व फटाक से देख लेते हैं कि ऊर्जा घनत्व क्या होता है। चलो, ऊर्जा घनत्व ये क्या होता है, तो ऊर्जा घनत्व बराबर क्या होता है आपको पता होगा। ऊर्जा घनत्व बराबर होता है कुल ऊर्जा बटे कुल आयतन, कुल ऊर्जा बटे कुल आयतन। अब कुल ऊर्जा क्या होता है, अभी जो मैं आज जस्ट पहले निकाला हूँ कुल ऊर्जा, अभी जस्ट पहले निकाला हूँ you equal to ना, तो क्या हो जाएगा one upon two epsilon zero A D E square. उसमें मैं क्या रखा था, एक पहले किया था एप्सिलॉन जीरो बाद में, तो कोई इशू नहीं, चाहे जो आप आगे पीछे करो मल्टीप्लाई में ऐसा कर सकते हैं। और आयतन क्या होता है, we, we equal to क्या हम रख देंगे, ए डी अब देखिए we equal to क्या होता है, ए डी होता है ना, इसलिए मैं यहाँ पर ए डी रख दिया। तो ऊर्जा घनत्व क्या आ जाएगा, तो ऊर्जा घनत्व बराबर ऊर्जा घनत्व, ऊर्जा घनत्व बराबर क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ से डी को डी काट देंगे, ए से ए काट देंगे, तो बचा क्या, half epsilon zero E square. ये आया ऊर्जा घनत्व का फॉर्मूला। ऊर्जा घनत्व का फार्मूला अगर आ जाएगा कि ऊर्जा घनत्व निकालिए, तो ऊर्जा घनत्व बराबर क्या होता है, half epsilon zero E square, ठीक है ना, ऊर्जा घनत्व का फार्मूला आया है। अब एप्सिलॉन जीरो क्या होता है, ई क्या होता है, फटाफट लिख लेते हैं। ई होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ई क्या हो गया, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गया। और एप्सिलॉन जीरो क्या होता है, निर्वात की विद्युतशीलता, निर्वात की विद्युतशीलता, ठीक है ना, निर्वात की विद्युतशीलता होता है एप्सिलॉन जीरो। अब एप्सिलॉन जीरो का मान भी क्या होता है, आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घाते माइनस बारह। ये आया ऊर्जा घनत्व का फार्मूला। अब ऊर्जा घनत्व का उपयोग भी देख लीजिए, संधारित्र का उपयोग देख लीजिए इसी वक्त। आज यह मैं ख़त्म कर दूंगा, तीसरा अध्याय खत्म हो गया, संधारित्र का उपयोग, और केमिस्ट्री में भी ख़त्म होने वाला है, दो दिन में ख़त्म कर दूंगा तीसरा अध्याय। चौथे अध्याय में हम चलेंगे ना, तो धीरे धीरे पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल बेसिक से और अच्छी तरीके से, ऐसा कोई आपको पढ़ाने वाला नहीं है। संधा-, संधारित्र का उपयोग अब देखेंगे, इसका उपयोग कहाँ करते हैं, ऊर्जा संचय करने में, ऊर्जा संचय करने में, ऐसे डायरेक्ट मैं लिख दे रहा हूँ ना, ऊर्जा, ऊर्जा संचय में। अब इसका उपयोग कहाँ करते हैं, आवेशों के संचय में, फटाफट लिख दे रहा हूँ, आवेश, आवेशों के उपयोग आता है संधारित्र का उपयोग आवेशों के संचय में। एक और बच रहा है, लिख दो विद्युत उपकरणों में, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में ना, ये भी हो गया। एक और लिख दो वैद्युत उपकरणों में, हाँ जी ये भी लिख लो, वैद्युत उपकरणों में ना, ठीक है। बस इस वीडियो में इतना ही, और जो अगला वीडियो मैं लेकर आऊँगा वो ऐसा वीडियो रहेगा कि पूरा तीन पार्ट तक जो इंपॉर्टेंट रहेगा, तीन पार्ट का एक बार में ही मैं दे दूंगा इंपॉर्टेंट। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताएं। अगला अध्याय मैं मिलूंगा वैद्युत चालन के साथ। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।